कहानियां जो हमें कुछ न कुछ सिखाती हैं। आज हम ऐसी ही एक नागकन्या और मछुआरे की कहानी सुनने वाले हैं। ऐसा कहा जाता है कि यह कहानी अरुणाचल प्रदेश की एक जाति ताराओन से जुड़ी है और आज भी वहां एक जनजाति इस नाम से जानी जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी दिलचस्प कहानी। दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले।
भारत के पूर्वोत्तर क्षेत्र में एक गांव था, नाम था सुंदरपर। वहां एक अनाथ मछुआरा रहता था। एक दिन वह मछली पकड़ने गया। उस दिन मछली के स्थान पर एक नाग उसके जाल में फंस गया। दरअसल वह नाग नागलोक का राजा था। अपने पिता को जाल में फंसा देखकर नागकन्या घबराई। उसने सुंदर स्त्री का रूप धारण कर लिया। वह मछुआरे के पास पहुंचकर बोली, यदि तुम मेरे पिताजी को छोड़ दोगे तो मैं तुमसे विवाह कर लूंगी। युवक मान गया और उसने नाग को छोड़ दिया। नागकन्या ने उससे विवाह कर लिया।
मछुआरे और नागकन्या का विवाह गांव वालों को नहीं भाया। उन्होंने विवाह की खबर राजा को दे दी। राजा ने मछुआरे को बुलाकर कहा, तुमने हमारी परंपराओं को तोड़ा है, तुम्हें दंड मिलेगा। कल सुबह तुम्हारे और मेरे मुर्गे में लड़ाई होगी, जो हारेगा उसे गांव छोड़कर जाना होगा। युवक डर गया। उसने घर आकर सारी बातें पत्नी को बताईं। नागकन्या बोली, इसमें इतना डरने की क्या बात है? मैं अभी नागलोक से एक बलवान मुर्गा ले आती हूं। यह कहकर वह नागलोक चली गई। कुछ देर बाद वह मुर्गा लेकर आ गई।
दूसरे दिन राजा और युवक के मुर्गे आपस में भिड़ गए। नागलोक का मुर्गा अधिक बलवान था, इसलिए राजा का मुर्गा हार गया। परंतु वह बोला, लड़के, इससे फैसला नहीं हो पाया है। अतः कल सुबह जो टोकरी नदी को उलटी दिशा में बहा देगा, वही विजयी होगा। लड़के के लिए लोहित नदी के बहाव को उलटी दिशा में मोड़ना असंभव था।
उसने पति को ढांढस बंधाया, डरो नहीं, मेरे पिताजी तुम्हारी मदद करेंगे।
उसने यह बात नागकन्या को बताई।
वह अपने पिताजी के पास गई। नागकन्या ने अपने पति की परेशानी बताई। पिता ने उसे सुंदर टोकरी दी। कहा, टोकरी को नदी में डालते ही धारा उलटी दिशा में बहने लगेगी। नागकन्या अपने घर पहुंची। उसने अपने पति को सारी बातें बता दीं।
मछुआरे ने टोकरी नदी में डुबो दी। इस पर तुरंत नदी का बहाव उलटकर राजा के महल तक पहुंच गया। लड़का खुशी से झूम उठा। वह राजा से बोला, राजन, मैं जीत गया हूं। शर्त के अनुसार आपको यह गांव छोड़कर चले जाना चाहिए। राजा कहां हार मानने वाला था। वह बोला, इस निर्णय को भी अंतिम नहीं माना जाएगा। अब हमें युद्ध करना चाहिए। इसी युद्ध से निर्णय होगा।
लड़का भागा भागा अपनी पत्नी के पास पहुंचा और सारी बातें बताईं। राजा के पास बड़ी फौज थी, परंतु वह तो अकेला था। नागकन्या उसकी परेशानी सुनकर फिर नागलोक में पहुंची। वहां से वह सोने का ढोल और उसे बजाने की छड़ी ले आई। सुबह राजा अपनी फौज के साथ लड़ाई के लिए आया। मछुआरा पहले से ही तैयार था। राजा और फौज को देखकर नागकन्या ढोल बजाने लगी। ढोल की ढमढम सुनकर वृक्ष, जानवर, घास पत्ते आदि नाचने लगे। राजा और सैनिक भी हथियार फेंककर झूमने लगे और वे हार गए। राजा गांव छोड़कर चला गया। अब लड़का और उसकी पत्नी नागकन्या गांव के राजा रानी बन गए और खुशी खुशी रहने लगे।